नमस्ते दोस्तों, प्रस्तुत है मुंसी प्रेम चंद की लोगप्रियाव पन्यास रंग भूमी का चवालिस्वाम भाग तीसरे देन यात्रा समाथ हो गई तो संध्या हो चुकी थी सोफिया और विनै दोनों डरते ह्विगारी से उतरे कि कहीं किसी परिचित आदमी से फेट न हो जाए सोफिया ने सेवा भवन चलने का विचार किया लेकिन आज वो बहुत कातुर हो रही थी रानी जी न जाने कैसे पेश आए वो पस्ता रही थी कि ना हक यहाई न जाने कैसी पड़े कैसी न पड़े अब उसे अपने ग्रामीन जीवन की याद आने लगी कितनी शान्ती थी कितना सरल जीवन था ना कोई विग्न था ना बाधा ना किसी से द्वेश था ना मत्सर विने सिंग ने उसे तस्कीन देते वे का दिल मजबूत रखना जरा भी मड़ डरना सच्ची घटनाएं बयान करना बिलकुल सच्ची तनिक भी अतिश्योक्ती ना हो जरा भी खुशामत ना हो दया प्रार्तन का एक शब्द भी मुख से ना निकालना मैं बातों को घटा बढ़ा कर अपनी प्रान रक्षा नहीं करना चाहता न्याय और शुद्ध न्याय चाहता हूं यदि वह तुमसे अशिष्टा का व्यवहार करें कटू वचनों का प्रहार करने लगे तो तुम जहन भर भी मठ्थ करना रातकाला कर मुझसे एक एक बात कहना यह यह कहो तुम मैं तुम्हारे साथ चलू सोफी उन्हें साथ लेकर चलने पर राजी न होई विने तो पांडेपुर की तरफ चले वह सेवा भन की ओर चली तांगे वाले ने कहा मिस सहाब आप कहीं चली गई थी क्या बहुत दि सोफी का कलेजा धक धक कने लगा बोली तुमने मुझे कब देखा मैं तो इस शहर में पहली बार आई हूँ तांगे वाले ने कहा आप ही जैसी एक मिस सहाब यहां सेवक सहाब की बेटी भी थी मैंने समझा आप ही होंगी सोफिया मैं इसाई नहीं हूँ जब वा सेवा भुवन के सामने पहुँची तो तांगे से उतर पड़ी वह रानी जी से मिलने के पहले अपने आने की कानों कान भी खबर नहीं होने देना चाहती थी हाच में अपना बैग लिये हुए डियोडी पर गई और दर्बान से बोली जाकर रानी जी से कहो मिस सोफिया आपसे मिलना चाहती है दर्बार उसे पहचानता ही था उठकर सलाम किया और बोला हुजूर भीतर चले इतला क्या करना है बहुत दिनों बाद आपके दर्शन हुए सोफिया मैं बहुत अच्छी तरह खरी हूँ तुम जाकर इतला तो दो दर्बार सरकार उनका मिज़ाज आप जानती है बिगर जाएंगी कि उन्हें साथ क्यों न लाया इतला क्यों देने आया सोफिया भेरी खातिर दो चार बाते सुन लेना दर्बार अंदर गया तो सोफिया का दिल इस तरह धरक रहा था जैसे कोई पत्ता हिल रहो मुख पर एक रंग आता था एक रंग जाता था धरका लगा हुआ था कहीं रानी साहब गुस्से में भरी वहीं से बिगरती भी न आए यह कहला दे चली जा नहीं मिलती बिना एक बार उनसे मिले तो मैं न जाऊंगी चाहे वह हजार बार दुतकारे एक मिनट भी न गुजरने पाया था कि रानी जी एक शाह लोड़े वे द्वार पर आ गई और उसे तूट कर गले मिली जैसे माता ससुराल से आने वाली बेटी को गले लगा ले उनकी आखों से आसूँ की वर्षा होने लगी अवरूत कंट से बोली तुम यहीं क्यों खरी हो बेटी अंदर क्यों नहीं चली आई मैं तो नित्य प्रती तुम्हारी बार जोहती रहती थी तुमसे मिलने को जी तरप तरप कर रह जाता था मुझे आशा हो रही थी कि तुम आ रही हो पर तुम आती न थी कई बार योहीं स्टेशन तक गई कि शायद तुम्हें देख पाऊं इश्वर से नित्य मनाती थी कि एक बार तुमसे मिला दे चलो भीतर चलो मैंने तुम्हें जो दुर्वचन कहे थे उन्हें भूल जाओ फिर दर्वान से बोली या बैग उठा ले महरी से कह दे में सोफिया का पुराना कमरा साफ कर दे बेटी तुम्हारे कमरे की और ताकने की हिम्मत नहीं पड़ती दिल भर-भर आता है या कहते वे सोफिया का हाथ पकड़े अपने कमरे में आई और उसे अपनी बगल में मसनत पर बठा कर बोली आज मेरी मनों कामना पूरी हो गए तुमसे मिलने के लिए जी बहुत बेचैन था सोफिया का चिंता पिरित हिर्दय इस निरपेक्षित स्ने बाहुले से विहल हो था वा केवल इतना ही कह सकी मुझे भी आपके दर्शनों की बरी अभिलाशा थी आपसे दया भिक्षा मांगने आई हो रानी बेटी तुम देवी हो मेरी बुद्धी पर परदा परा था मैंने तुम्हें पहचाना ना था मुझे मालूम है बेटी सब सुन चुकी हूँ तुम्हारी आत्मा इतनी पवित्र है यह मुझे ना मालूम था अगर पहले ही से जानती यह कहते कहते रानी जी फूट फूट कर रोने लगी जब चित्त शानत हुआ तो फिर बोली अगर पहले से जान गई होती तो आज इस घर को देख कर कलेजा ठंडा होता उफ मैंने विने के साथ घोर अन्याय किया तुम्हें ना मालूम होगा बेटी जब तुमने विरपालित सिंगी नाम था न हाँ जब तुमने उसके घर पर रात के समय विने का तिरस्कार किया तो वा लजजित होकर रियासत के अधिकारियों के पास कैदियों पर दया करने के लिए दौर ता रहा दिन दिन भर निराहार और निरजल परा रहा रात रात भर पड़ा रोया करता कभी दिवान के पास जाता कभी एजेंट के पास कभी पुलिस के प्रधान करमचारी के पास कभी महराजा के पास सबसे अनुने विने करके हार गया किसी ने न सुनी कैदियों की दशा पर किसी को दया न आई विचारा विने हताश होकर अपने डेरे पर आया नजाने किस सोच में बैठा था कि मेरा पत्र उसे मिला हाई सोफी वह पत्र नहीं था विश्का प्याला था जिसे मैंने अपने हाथों से पिलाया कटार थी जिसे मैंने अपने हाथों उसकी गर्दन पर फेरा मैंने लिखा था तुम्हें श्योग नहीं हो कि मैं तुम्हें अपना पुत्र समझू तुम मुझे अपनी सूरत न दिखाना और भी न जाने कितनी कठोर बाते लिखी थी याद करती हूँ तो छाती फटने लगती है यह पत्र पाते ही वह बिना किसी से कुछ कहे सुने नायक राम के साथ यहां आने के लिए तैयार हो गया कई स्टेशनों तक नायक राम उसके साथ हाए पंडा जी को फिर नीद आ गई और जब आँख खुली तो विने का कहीं गारी में पता न था उन्होंने सारी गारी तलाश की फिर उदैपुर तक गए रास्ते में एक एक स्टेशन पर उतर कर पूछ ताश की पर कुछ पता न चला बेटी यह इस अभागनी की राम कता है मैं हत्यारिन हूँ मुझसे बरी अभागन संसार में और कौन होगी नचाने विने का क्या हाल हुआ कुछ पता नहीं उसमें बड़ा आत्मा भीमान था बेटी बात का बड़ा धनी था मेरी बातें उसके दिल पर चोट कर गई मेरे प्यारे लाल ने कभी सुख नहीं पाया उसका सारा जीवन तपस्या में ही कट गया यहां कहकर रानी फिर रोने लगी सोफी भी रो रही थी पर दोनों के मनोभाव में कितना अंतर था रानी के आसु दुख, शोक और विशाद के थे सोफी के आसु हर्ष और उल्लास के एक शन में रानी जी ने पुछा क्यों बेटी, तुमने उसे जेल जाते देखा था तो बहुत दुबला हो गया था क्या सोफी, जी हाँ, पहचाने न जाते थे रानी, उसने समझा विद्रोहियोंने तुम्हारे साथ नजाने क्या वेवहार किया हो बस इस भात पर उसे जिद पर गई अहराम से बैठो बैटी, अब यही तुम्हारा घर है अब मेरे लिए तुम ही विने की परतिछाया हो अब यह बताओ, तुमने इतने दिनों क्या किया, कहा थी इंदरदत तो कहता था कि तुम विने का तिरसकार करके तीन ही चार दिन बाद वहां से चली आई थी इतने दिनों कहां रही साल भर से उपर तो हो गया होगा सोफिया का हिर्दय आनन से गदगद हो रहा था जी में तो आया कि इसी वक्त सारा विरतांत कैसुनाओ माता कि शोकाग निंग शान्त कर दू पर भै हुआ कि कहीं इनका धर्मा भिवान फिरसना जागरेत हो जाए विनय की ओर से तो अवन निश्चिंद हो गई थी किवल अपने ही विशय में शंका थी देवता को ना पाकर हम पाशान प्रतिष्ठा करते हैं देवता मिल गया तो पत्थर को कौन पूजे बोली क्या बताओं कहां थी इधर उधर भटकती फिरती थी और शरण ही कहां थी अपनी भूल पर पस्ताती और रोती थी निराश होकर यहां चली आई रानी तुम वेर्थ इतने दिनों कश्ट उठाती रही क्या यह घर तुम्हारा न था बुरा न मानना बेटी तुमने विने के साथ बरा अन्याय किया उतना ही जितना मैंने तुम्हारी बात उसे और भी ज़्यादा लगी क्योंकि उसने जो कुछ किया था तुम्हारे ही हित के लिए किया था मैं अपने प्रियतन के साथ इतनी निर्दयता कभी न कर सकती अब तुम स्वयम अपनी भूल पर पस्ता रही होगी हम दोनों ही अभिमानी है अह बिचारे विनय को कहीं सुख न मिला तुम्हारा हिर्दय अत्यंत कठोर है सोचो अगर तुम्हें ख़ब मिलते की विनय को डाकों ने पकर कर मार डाला है तो तुम्हारी क्या दशा होती शायद तुम भी उतनी ही दया शुन्ने हो जाती यह मानुए सोभाव है मगर अब पस्ताने से क्या होता है मैं आप ही नित्य पस्ताया करती हूँ अब तो वह काम सम्हालना है जो उसे अपने जीवन में सबसे प्यारा था तुमने उसके लिए बड़े कश्ट उठाए अपमान, लज्जा, दंड, सब कुछ छेला अब उसका काम सम्हालो इसी को अपने जीवन का उद्देश है समझो तुम्हे क्या खबर होगी कुछ दिनों तक प्रभु सेवक इस संस्था के वैवस्थापक हो गए थे काम करने वाला हो तो ऐसा हो थोरे ही दिनों में उसने सारा मुल्क छान डाला और पुरे 500 वालेंटियर जमा कर लिये बड़े बड़े शहरों में शाखाएं कोल दी बहुत सा रुपया जमा कर लिया मुझे इससे बड़ा आनंद मिलता था कि विने ने जिस संस्था पर अपना जान बलिदान किया था अपनी जीवन अर्पित कर दी थी वा फलफुल रही है मगर इश्वर को न जाने क्या मन्जूर था प्रभु सेवक और कुवर साहब में अनबन हो गए प्रभु सेवक उसे ठीक उसी मार्ग पर ले जा रहा था जिस पर विने ले जाना चाहता था कुवर साहब और उनके परम मित्र डाक्टर गामलि उसे दूसरे ही रास्ते पर ले जाना चाहते थे आखिर प्रभु सेवक ने पत्याग कर दिया तभी से संस्था डवा डोल हो रही है जाने बसती है या जाती है कुवर सहा में एक विचितर परिवर्तन हो गया है वह अब अधिकारियों से सशंक रहने लगे हैं अफवा थी कि गवर्न्मेंट इनकी कुल जाइदा जब्द करने वाली है अधिकारी मंडल के इस संसय को शांत करने के लिए उन्होंने प्रभु सेवक के कारकरम से अपना विरोध प्रकाशित करा दिया यही अन्मन का मुख्य कारण था अभी दो मैंने भी नहीं गुजरे लेकिन शिराजा अभी घर गया सेवक निराश होकर अपने काम धंदे में लग गए मुश्किल से दो शौ आदमी होंगे चलो बेटी तुम्हारा कमरा साफ हो गया होगा तुम्हारे भोजन का प्रवंद करके तब इत्मनान से बाते करू फिर महराजन से बोली इन्हें पहचानती है न तब यह मेरी महमान थी अब मेरी बहु है जा इनके लिए दो चार नई चीज़ें बनाला आज विने होता तो मैं अपने हाथों से इसे उसके गले लगाती ब्यार अचाती शास्त्रों में इसकी विवस्ता है सोफिया की प्रबल लिक्षा हुई कि रहस्ये खोल दो बात होडों तक आई और रुख गई सहसा शोर मचा लाला सहाब आगे लाला सहाब आगे भाईया विने सिंग आगे नौकर चाकर चारों ओर से दोरे लॉन्डिया महरिया काम छोर छोर कर भागी एक शण में विने ने कमरे में कदम रखा रानी ने उसे सिर से पैर तक देखा मानो निश्य कर रही हो कि मेरा ही विने है या कोई और अत्वा देखना चाहती थी कि उस पर कोई आगात के चिन्ड तो नहीं है तब उठी और बोली बहुत दिन में आये बेटा आओ चाती से लगा लूँ लेकिन विने ने तुरंद उनके चर्णों पर सिर रख दिया रानी जी को अश्रु परभाह में ना कुछ सूस्दा था ना प्रेमों वेश में कोई बात मुसे निकलती थी जुकी भी विने का सिर पकर कर उठानी की चेश्टा कर रही थी भक्ती और वाद्चलने का कितना स्वर्गे संयोग था लेकिन विने को रानी की बाते ना भूली थी माता को देखकर उसके दिल में जोश उठा कि इनके चर्णों पर आपन समरपन कर दो एक विवश कारी उद्गार था प्रान देने के लिए वही माता के चर्णों पर जीवन का अंत कर देने के लिए दिखा देने के लिए कि यदपी मैंने अपराद किये हैं पर सर्वता लज्जा ही नहीं हूँ, जीना नहीं जानता लेकिन मरना जानता हूँ, उसने इधर उदर निगाह दोराई, सामने ही दिवार पर तलवार लटक रही थी, वह क्रौधा कर तलवार उतार लाया और उसे सिर पर खीच कर भुला, अम्मा, इस योगी तो नहीं हूँ क से लिपट गई, जानवी में लपक कर उसका हाथ पकर लिया और बोली, विने, इश्वर शाक्षी है मैं तुम्हें खपका छमा कर चुकी हूँ, तलवार छोड़ दो, सोफी, तु इनके हाथ से तलवार चिल ले, मेरी मदद कर, विने सिंग की मुखा कृती तेजो मैं हो रह ले थी, आखें बीर बहुटी बनी वी थी, उसे अन्भा हो रहा था कि गरदन पर तलवार मार लेना कितना सरल है, सोफिया ने दोनों हाथों से उसकी कलाई पकर ली और अश्रुप पुरित लोजनों से ताक्ती ही बोली, विने, मुझ पर दया करो, उसकी दृष्टी इतनी करुण थी, इतनी दीन थी कि विने का हिर्दय पसीज गया, मुझ ठीर हीली पर गई, सोफिया ने तलवार लेकर खूटी पर तांग दी, इतने में कुहर भरत सिंग आकर खरे हो गए, और विने को हिर्दय से लगाते हुए बोले, तुम तो बिलकुल पहचाने नहीं जाते, मुझे कितनी बढ़ गई है, कितने दुर्बल हो गए हो, बिमार थे क्या, विने, जी नहीं बिमार तो नहीं था, ऐसा दुर्बल भी नहीं हूँ, अब माता जी के हाथों के पकवान खाकर मोटा हो जाओंगा, कुवर सहब, तुम दूर क्यों खरी हो सोफिया, हाओ तुमें प्यार कर लू, रोज ही तुम्हारी याद आती थी, विने भरा भागिशाली था कि तुम जैसी रवनी पाई, संसार में तो मिलती नहीं, स्वर कि मैं नहीं कहता, अच्छा संयोग है कि तुम दुनों एक ही दिन आए, बेटी, मैं तुमसे विने की शिफारिश करता हूँ, तुमने इन्हें जो फटकार बताई थी, उसे सुनकर बिचारा नायक राम इस्त्रियों से इतना डर गया कि तै की कराई सगाई से इंकार कर गया, उम्र भर इस्त्री के लिए तरस्ता रहा, पर अब नाम भी नहीं लेता, कहता है या बेवफा जात होती है, भया विने सिंग इन्हें जिसके लिए बदनामी सही जान पर खेले, वही उनसे आखे फेर ले, कान पकड़े, अब तो मर जाओंगा पर ब्या न करूँगा, अपना हाथ बढ़ाओ विने, सोफी, यहलो, तो मुझे इत्मिनान हो जाएगी, तुम्हारा दिल साफ होत गया है, जानवी, चलो, हम लोग बाहर चले, इन्हें एक दूसरे को मनाने दो, इन्हें कितनी ही शिकायते करनी होंगी, बाते करने के लिए विकल हो रहे होंगे, आज बरा शुब दिन है, जब एकान्त हुआ तो सोफी ने पूछा, तुम इतनी जल्दी कैसे आ गए, विने ने सकुचाते हुए का, सोफी, मुझे वहां मूँ छिपाकर बैठते हुए सर माती थी, प्रान भैसे दबक जाना कायरों का काम है, माता जी की जो एक शाह हो वही सही, नायकराम कहता रहा, पहले मिस सहब को आने दो, लिकिन मुझ से न रहा गया, सोफिया, खेर, अच्छा हिवा खूब आ गये, मात सोफिया, मुझ से तो ऐसे तूट कर गले मिली कि मैं चकित हो गई, यह उन्ही कठोर वचनों का प्रभाव है जो मैंने तुम्हे कहे थे, माता आप चाहे पुत्र को कितनी ही तारना दे, यह गवारा नहीं कर दी कि कोई दूसरा उसे करी निगाह से भी देखे, मेरे अन्याय ने उनकी न्याय भावना को जाकरित कर दिया, विने, हम लोग बरे शुब मुहर्त में चले थे, सोफिया, हाँ विने, अभी तक तो कुशल से बीती आगे की इश्वर जाने, विने, हम अपना दुख का हिशा भोग चुके हैं, सोफिया ने आशंकित स्वर से कहा, इश्वर करें ऐसा ही हो, किन्दु सोफिया के अंतस्तल में अनिष्ट शंका का प्रतिवे में दिखाई दे रहा था, वह उसे प्रकट न कर सकती थी, पर उसका चित्त उदास था, संभव है कि जन्गत धार्मिक संसकारों से विमुख हो जाने का खेद इसका कारण हो, अथ्वा वह इ मिल के तयार होने में अब बहुत थोरी कसर रह गयी थी, बाहर से तंबाको की घारियां लदी चली आती थी, किसानों को तंबाको बोने के लिए दादनी दी जा रही थी, गवर्नर से मिल को खोलने की रस्म अदा करने के लिए प्रार्तना की गयी थी, और उन्हें स्विकार भी कर लिया था तिथी निश्य हो चुकी थी इसलिए निर्मान कारे को उस तिती तक समाप्त करने के लिए बरे उत्सा से काम किया जा रहा था उस दिन तक कोई काम बागी न रहना चाहिए मज़ा तो जब आए कि दावत में इसी मिलका बना हुआ सिगार भी रखा जाए सरक के दोनों किनारों पर और निकट के खेतों में मज़दूरों ने जोपरियां डाल ली थी एक मिल तक सरक के दोनों और जोपरियों की श्रेनिया ही नजर आती थी यहां बड़ी चहल पहल रहती थी दुकानदारों ने भी अपने अपने चपर डाल दिये थे पान, मास, गुड, घी, साग, भाजी और मादक वस्तों की दुकाने खुल गई थी मालूम होता था कोई पैठ है मिल के परदेशी मजदूर जिन्हें ना बिर्दादरी का भैथा ना संबन्दियों का लिहाज दिन भर तुमिल में काम करते, राद को ताड़ी सराब पीते, जुआ नित्ते होता था ऐसे स्थानों पर कुल्टाएं भी आ पहुंचती है यहां भी एक छोटा मोटा चकला आबाध हो गया था पांडेपुर का पुराना बाजार सर्द होता जाता था मिठवा, घीसु, विद्यधर तीनों अकसर इधर सैर करने आते और जुआ खेलते घीसु तो दूद बेचने के बहाने आता, विद्यधर नौकरी खोजने के बहाने और मिठवा किवले उन दोनों का साथ देने आया करता था दस ग्यारा बजे रात तक वहां वरी बहार रहती थी कोई चाट खा रहा है, कोई तंबोली की दुकान के सामने ख़रा है कोई वैश्याओं से विनोध कर रहा है अश्यलील हास परिहास, लज्जासपत, नेत्र कटाक्ष और कुवाशनापुर्ण हावभाव का अविरल प्रवा होता जा रहा था पांडेपुर में ये दिल्चस्मिया कहा लड़कों की हिम्मत न परती थी कि तारी की दुकान के सामने खरे हो कहीं घर का कोई आदमी देखना ले यूकों की मजाल न थी कि कि किसी इस्त्री को छेरे कहीं मेरे घर जाकर कहना दे सभी एक दूसरे से सम्बंद रखते थे यहाँ वे रुकावटे कहा प्रती एक प्रानी सोचन था उसे ना किसी का भैथा ना संकोच कोई किसी पर हसने वाला न था तीनों ही यूकों को मना किया जाता था वहाँ न जाया करो जाओ भी तो अपना काम करके चले आया करो किन्तु जवानी दिवानी होती है कौन किसी की सुनता है और सबसे बुरी दशा बजरंगी की थी घीसु नित्य रुपे आठ हाने उरा लिया करता पूछने पर बिगर करकाता क्या मैं चोर हूँ एक दिन बजरंगी ने सुरे से कहा सुरे लड़के भरभाद हुए जाते हैं जब देखो चकले ही में डटे रहते हैं घीसुआ में चोरी की बान कभी न थी अब ऐसा हत लपका हो गया है कि सौ जतन से पैसे रखो खोज कर निकाल लेता है जगधर सूर्दास के पास बैठा हुआ था ये बाते सुनकर बोला मेरी भी वही दसा है भाई विद्याधर को कितना पढ़ाया लिखाया मेडल तक खीच खाज कर ले गया आप भुखा रहता था घर के लोग कपड़ों को तरस्ते थे मगर उसके लिए किसी बात की कमी न थी आशा थी चार पैसे कमाएगा मेरा बुढ़ापा कट जाएगा घर बार समभालेगा मिरादरी में मरजाद बढ़ाएगा सो अब रोज वहाँ जाकर जुआ खेलता है मुझसे बहाना करता है कि वहाँ एक बाबु के पास काम सिखने जाता हूँ सुनता हूँ किसी औरत से उसकी आसना ही हो गई है अभी पुतली घर के कई मजदूर उसे खोजते वे मेरे घर आए थे उसे पा जाएं तो मार पिट करें वे भी उसी औरत के आसना है मैंने हाथ पायर पकर कर उनको बिदा किया है या कार खाना क्या खुना हमारी तबाही आ गए फाइदा जरूर है चार पैसे के आमदनी है पहले एक ही खोचाना बिगता था अब तीन तीन बिग जाते हैं लिकिन ऐसा सोना किस काम का जिससे कान फटे बजरंगी अजी जुआ ही खेलता है तब तक गनी मत थी हमारा घीसू तो आवारा हो गया है देखते नहीं हो सूरत कैसी बिगर गई है कैसी दे निकल आई है मुझे पूरी आशा थी कि अब दंगल मारेगा अखारे का कोई पठा उसके जोर का नहीं है मगर जब से चकले की चाट पर गई है दिन दिन खुलता जाता है दादा को तुमने देखा था न दस-पांच कोश के इर्दगेर्द कोई उसे हाथ न मिला सकता था चुटकी से सुपारी तोड़ देते थे मैंने भी जवानी में कितने ही दंगल मारे तुमने तो देखा ही था उस पंजाबी को कैसा मारा था कि 500 रुपे इनाम पाए और अखबारों में दूर दूर तक नाम हो गया कभी किसी माई के लाल ने मेरी पीट में धूल नहीं लगाई तो क्या बात थी लंगोटे के सच्चे थे मोचे निकलाई थी तब तक किसी औरत का मूँ न देखा था ब्या हो गया तब भी मेहनत कसरत की धुन में औरत का ध्यान ही न करते थे उसी के बल पर अब भी दावा है कि दस्माज का सामना हो जा तो छक के छुड़ा दू पर इस लोने ने डोंगा डुबा दिया घुरे उस्ताद कहते थे कि इसमें दम ही नहीं है जहां दो पकड हुए बस भैंसे की तरह हाफने लगता है सूर्दास मैं अंधा आदमी लोन्डों के ये खौतु क्या जानू पर सुभागी कहती है कि मिठवा के धंग अच्छे नहीं है जब से टेशन पर कूली हो गया है रुपए आठ आने रोज कमाता है मुदा कसम लेलो जो घर पर एक पैसा भी देता हो भोजन मेरे सिर करता है जो कुछ पाता है नशे पानी में उरा देता है जगधर तुम भी जूट मुट लाजड हो रहे हो निकाल क्यों नहीं देते घर से अपने सिर परेगी तो आते धाल का भाव मालुम होगा अपना लड़का हो तो एक बात है भाई भती जे किसके होते हैं सूर्दास पाला तो लड़के ही की तरह दिली नहीं मानता जगधर अपना बनाने से थोड़ी ही अपना हो जाएगा थाकुर दिन भी आगया था जगधर की बात सुनकर भुला भागवान ने क्या तुम्हारे करम में काटे ही बोना लिखा है किसी का भी भला नहीं देख सकते सूर्दास उसके मन में जो आय करे पर मेरे हाथों में तो यह नहीं हो सकता कि मैं आप खाकर सोऊं और उसकी बात न पूछो फाकुर दे कोई बात कहने के पहले सोच लेना चाहिए कि सुनने वाले को अच्छी लगेगी या बुरी जिस लड़के को बालपन से पाला और इस तरह पाला की कोई अपने बेटे को भी नहीं पालता होगा उसे अब छोड़ दे जमनी अब के कल जुगी लड़के जो कुछ न करें थोड़ा है अभी दूद के दाथ नहीं तूटे सुभागी ने घीशु को गोद खिलाया है जो आज वा उसी से दिल लगी करता है छोटे बरे का लिहाज उठ गया है वह तो कहो सुभागी की काठी अच्छी है नहीं तो बाल बच्चे हुए होते तो घीशु से जेठे होते यहाँ तो ये बाते हो रही थी उधर तीनों लॉंडे नायक राम के दलान में बैठे वे मन सुबे बांध रहे थे घीशु ने कहा सुभागी मारे डालती है देखकर यही जी चाहता है कि गले लगा ले सिर पर साग की टोगरी रखकर बल खाती वी चलती है सो जान ले लेती है बड़ी काफर है विद्याधर तुम तो हो बड़े गामर पढ़े लिखे तो हो नहीं बात क्या समझो मासुक कभी अपने मूँ से थोड़े ही कहता है कि मैं राजी हूँ उसकी आखों से तार जाना चाहिए जितना ही बिगरे उतनी ही दिल में राजी समझो कुछ पढ़े होते तो जानते की ओरतें कैसे नखरे करती है मिठवा पहले सुभागी मुझसे भी इसी तरह बिगरती थी किसी तरह हथे ही न चड़े बात तक न सुने पर मैंने हिम्मत करके एक दिन कलाई पकर ली और बोला अब न छोड़ूँगा चाहे मार ही डाल मरना तो एक दिन है ही तेरे ही हाथों मरूँगा यो ही मर ही रा हूँ तेरे हाथों मरूँगा तो सीधे सरक जाऊँगा पहले तो बिगर कर गालियां देने लगी फिर कहने लगी छोड़ दो कहीं कोई देख ले तो गजब हो जाए मैं तेरी बुआ लगती हूँ पर मैंने एक न सुनी बस फिर क्या था उसी दिन से आ गई चंगुल में मिठुआ अपनी प्रेम विजय की कल्पित कथाएं गढ़ने में निपुन था निरक्षर होने पर भी गप्पे मारने में उसने विद्याधर को मात कर दिया था अपनी कल्पनाओं में कुछ ऐसे रंग भर देता कि मित्रों को उन गपोडों पर विश्वास आ जाता था घीसु बुला क्या करूँ मेरी तो हिम्मत ही नहीं पड़ती डरता हूँ कहीं शोर मचा दे तो आफ़त आ जाए तुम्हारी हिम्मत कैसे पड़ गई थी विद्याधर तुम्हारा सिर जाहिल जपाट तो हो मासुक अपने आसिक को आजमाता है कि इसमें कुछ जीवट भी है या योही छला बना फिरता है औरत उसी को प्यार करती है जो दिलावर हो निडर हो आग में कूद बड़े घीसु तुम तयार हो विद्याधर हाँ आज ही मिठ हुआ मगर देख लेना दादा द्वार पर नीम के नीचे सोते है घीसु इसका क्या डर एक धक्का दूंगा दूर जाके गिरेगा तीनों मिसकौट करते इस सडेयंत्र के दाउं पे सोचते वे कुली बाजार की तरफ चले गए वहाँ तीनों ने शराब पी दस ग्यारा बजे रात तक बैठे गाना बजाना सुनते रहे मदिरालेओं में स्वरहीन कानों के लिए संगीत की कभी कमी नी रहती तीनों नशे में चूर होकर लोटे तो घीसु बोला सलाह पक्की है ना आज वारा न्यारा हो जाए चित परेया पट आधी रात बीच चकूई थी चौकिदार पहरा देकर जा चुका था घीसु और विद्यधर सूर्दास के द्वार पड़ाए घीसु तुम आगे चलो मैं यहां खरा हूँ विद्यधर नहीं तुम जाओ तुम गवार आदमी हो कोई देख लेगा तो बाद भी न बना सकोगे नशे ने घीसु को आपे से बाहर कर रखा था कुछ यह दिखाना भी मन्जूर था कि तुम लोग मुझे जितना बोदा समझते हो उतना बोदा नहीं हो जोपरी में घोसीप तो पड़ा था और जाकर सुभागी की बाह पकर ली सुभागी चौक कर उट बैटी और जोर से भोली कौन है हट घीसु चुप चुप मैं हूँ सुभागी चोर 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 सूर्दास जागा उठकर मरिया में जाना चाहता था कि किसी ने उसे पकर लिया उसने डाट कर पूछा कौन है जब कुछ उत्तर न मिला तब उसने भी उस आदमी का हाथ पकर लिया और चिलाया चोर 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 मुहले के लोग ये आवाजे सुनते ही लाठिया लेकर निकल पड़े बजरंगी ने पूछा कहां गया कहां सुभागी बली मैं पकड़े वे हूँ सूर्दास ने का एक को मैं पकड़े वे हूँ लोगों ने आकर देखा तो भीतर सुभागी घीसी को पकड़े वे बाहर सूर्दास विद्याधर को मिठवा नायक राम के द्वार पर खरा था या हुलर सुनते ही भाग खरा हुआ एक शण में सारा मुहला तूट पड़ा चोर को पकड़ने के लिए बिड़ले ही निकलते हैं पकड़े गए चोर पर पंचलतिया जमाने के लिए सबी पहुंच जाते हैं लेकिन यहां आकर देखते हैं तो न चोर न चोर का भाई बलकि यह अपने ही मुहले के लॉंडे हैं एक इस्तरी बोली यह जमाने की खुबी है कि गाउं घर का विचार उठ गया किसकी आबरू बचेगी ठाकुर दिन ऐसे लॉंडों का सिर काट लेना चाहिए नायक राम चुप रह ठाकुर दिन यह गुस्सा करने की बात नहीं रोनी की बात है जगधर, बजरंगी, जमनी, सिर जुकाई चुप खरे थे मुह से बात न निकलती थी बजरंगी को तो ऐसा क्रोधा आ रहा था कि जमनी ने रोकर कहा यह लॉंडे मुँ में कालिक लगाने वाले है अच्छा होगा चाचा मैने की सजा काटाएंगे तब इनकी आखे खुलेगी समझाते समझाते हार गई कि बेटा कुरा मत चल लेकिन कौन सुनता है अब जाके चक की पीसो इससे तो अच्छा था बांजी रहती धन्यवाद